स्टूडेंट्स, आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जो फिजिक्स का है। तो इस चैप्टर का नाम है heat and its effects, chapter 4। तो यहाँ पे जो जो कंटेंट्स हम लोग कवर करने जा रहे हैं वो है what is heat, hot and cold, मतलब हीट क्या है, हम लोग गर्म चीज़ और ठंडा चीज़ बोलने में क्या समझते हैं, टेम्परेचर क्या है, थर्मोमीटर क्या है, कितने तरीके के थर्मोमीटर, थर्मोमीटर होते हैं, इफ़ेक्ट्स ऑफ हीट, मतलब हीट क्या-क्या इफ़ेक्ट्स करता है, हीट का क्या-क्या इफ़ेक्ट्स है, ट्रांसफ़र ऑफ हीट मतलब एक बॉडी से दूसरे बॉडी में हीट कैसे ट्रांसफ़र होता है, good and bad conductors of heat, heat के कौन से अच्छे कंडक्टर मतलब किसके थ्रू हीट अच्छे तरीके से कंडक्ट होते हैं और किसके थ्रू हीट कंडक्ट नहीं होते हैं, ये कंडक्टर्स के यूजेस, गुड कंडक्टर और बैड कंडक्टर दोनों के यूजेस, कन्वेक्शन किसको बोलते हैं, रेडिएशन किसको बोलते हैं, ये सब हम लोग कवर करेंगे और इन सब का क्या एप्लीकेशन है। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। पहला टॉपिक है व्हाट इज़ हीट। हीट क्या है, पहले ये जानने से पहले हम लोगों को जानना पड़ेगा कि एनर्जी क्या है। एनर्जी मतलब कोई भी काम करने का क्षमता को हम लोग एनर्जी बोलते हैं। मतलब जो भी काम करे, ये जो हम लोग एक जगह से दूसरी जगह चलते हैं, सारा दिन का जो भी भाग दौड़ है हम लोग जो करते हैं, उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, खाना खाते हैं। खाने से क्या होता है, एनर्जी डेवलप होता है, जो हम लोग पिछले चैप्टर में देखे थे कि खाना खाएँगे तो ही एनर्जी बर्न होगा, तो ही खाना बर्न होके एनर्जी प्रोड्यूस होता है। तो एनर्जी क्या है, काम करने का क्षमता, कोई भी काम करने का क्षमता। वैसे हीट भी जो है एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है, मतलब हीट भी एक ऐसी चीज़ है जो हम लोग वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब जिससे एनर-, वो भी एक एनर्जी है जो हम लोगों को एक फीलिंग देता है कि कौन सा चीज़ हॉट है और कौन सा चीज़ कोल्ड है। So we can say that heat is a form of energy that causes the sensation of hotness or coldness of a body. ठीक है, तो कौन सा चीज़ हॉट है और कौन सा चीज़ कोल्ड है ये हम लोग कैसे पता करेंगे, जब उसका टेम्परेचर चेंज होता है। टेम्परेचर क्या है, हीट अगर एक कॉज है तो टेम्परेचर उसका इफेक्ट है, मतलब हीट के वजह से ही टेम्परेचर जो है वो चेंज होता है। ठीक है, तो जैसे जब हम लोग को बुखार आता है तो हम लोग क्या करते हैं, थर्मोमीटर नाप लेते हैं। कैसे हम लोग को पता चल रहा है कि बुखार आ रहा है? Apart from various problems in our body, हम लोग जब अपने स्किन को टच करते हैं देखते हैं कि हम लोग का स्किन जो है वो गर्म हो रहा है, हम लोग का बॉडी गर्म हो रहा है। इसका मतलब तब हम लोग को पता चल रहा है कि शायद कोई एबनॉर्मलिटी है, हम लोग थर्मोमीटर निकाल के उसका टेम्परेचर नापते हैं। इसका मतलब क्या है, कितना गर्म है हम लोग का बॉडी, वो नापा जाता है by the method of checking the temperature. ठीक है, तो हीट ज़्यादा है या कम है वो हम लोग तभी पता करते हैं जब उसका टेम्परेचर में चेंज आता है। क्लियर? तो जब हीट किसी भी बॉडी में दिया जाता है तो क्या होता है, उसका टेम्परेचर इंक्रीज़ होता है। मतलब जैसे अगर बॉइलिंग वाटर है वो बहुत गर्म होता है, अब उसमें अगर हम लोग कोई थर्मोमीटर डालेंगे तो देखेंगे उसका टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा है। और जैसे बर्फ़ है तो बर्फ़ को जब अगर छुएंगे तो देखेंगे वो बहुत ठंडा है, तो उसको भी अगर हम लोग नापेंगे तो देखेंगे उसका टेम्परेचर बहुत ही कम है। इसका मतलब जब हीट देते हैं, कोई बॉडी में हीट है तो मतलब उसका टेम्परेचर ज़्यादा है। अगर किसी बॉडी में हीट नहीं है, मतलब बहुत कम मात्रा में हीट है, तो वो उसका टेम्परेचर कम होगा। ठीक है, तो हीट का क्या यूनिट है? हीट का यूनिट है जूल या फिर कैलोरी। मतलब हम लोग हीट को जूल किंबा कैलोरी में नापते हैं। वन किलो जूल का मतलब कितना है? वन थाउजेंड जूल। और वन किलो कैलोरी का मतलब है वन थाउजेंड कैलोरीज। तो अगर हम लोग कैलोरी और जूल के अंदर एक रिलेशनशिप निकालेंगे तो देखेंगे कि one calorie is equal to four point one eight four joule. ये रिलेशनशिप याद रखना पड़ेगा ताकि हम लोग जब सम्स करेंगे इससे रिलेटेड तो हम लोग को ये रिलेशनशिप हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मैं बोली थी हीट एक फॉर्म ऑफ एनर्जी है और एनर्जी का एक कैरेक्टर है। एनर्जी का कैरेक्टर ये है कि उसको हम लोग एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। कैसे? जैसे जब हम लोगों को बहुत ठंडा लगता है तो हम लोग अपने हाथ को ऐसे रब करते हैं। हम लोग के हाथ को रब करने का मतलब क्या है? ये जो घिसने से, ये घिसना भी एक टाइप ऑफ एनर्जी है। काम कर रहे हैं हम लोग, क्या कर रहे हैं? एक मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं। जब हम लोग अब दोनों हाथों को घिस रहे हैं तो एक फोर्स दे रहे हैं जिसको हम लोग बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स, जो हम लोग आगे की क्लास में जानेंगे। तो ये जो मैकेनिकल एनर्जी हम लोग दे रहे हैं, इससे देखो हम लोग का हाथ जो है वो गर्म हो रहा है। इसका मतलब क्या है? मैकेनिकल एनर्जी जो है यहाँ पे हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। तो जब हम लोग खाना बनाते हैं तो क्या करते हैं, अगर हम लोग गैस में नहीं बनाए, कोयले में बना रहे हैं सोचो, तो कोयला को जब हम लोग बर्न करते हैं तो क्या होता है, कोयला का अंदर स्टोर्ड कुछ केमिकल एनर्जी रहता है। वो केमिकल एनर्जी क्या हो जाता है, हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। अब जब ये हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जा रहा है तब क्या हो रहा है, इसमें जब हम लोग खाना पकाएंगे तो वो एनर्जी खाना एब्जॉर्ब करके कुक हो जाता है। ठीक है, तो देखना कभी भी ठंडा चीज़ में तुम खाना नहीं बना सकते हो, क्योंकि खाने को भी वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करना पड़ता है ताकि वो भी अपना फॉर्म को चेंज कर सके। ठीक है, जैसे हम लोग घर में जब आयरन करते हैं तो क्या करते हैं, अगर आयरन को हम लोग स्विच इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट नहीं करेंगे तो वो आयरन से हम लोग चीज़ों को फ्लैट अप, फ्लैटन अप नहीं कर पाएँगे, आयरन को हम लोग यूज़ नहीं कर पाएँगे। तो जब हम लोग उसको इलेक्ट्रिसिटी से कन्वर्ट कनेक्ट करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, इलेक्ट्रिक एनर्जी जो है वो चेंज हो जाता है हीट एनर्जी में। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जब हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है तभी आयरन का जो काम है वो हो रहा है। नॉर्मली जैसे हम लोग खाना पकाते हैं, मैं तो वो बोली गीज़र, घर में जो गीज़र है गर्म पानी वाला, वो क्या, वो भी क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को हीट एनर्जी में कन्वर्ट करता है ताकि हम लोग को गर्म पानी वगैरह मिल सके। क्लियर? अच्छा, ऐसा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग जो देखेंगे वो है हॉट एंड कोल्ड। मतलब कोई भी चीज़ को तुम गर्म या कोई भी चीज़ को तुम ठंडा कैसे बोल सकते हो, ठीक है। तो ये जो कोई भी बॉडी जो गर्म है या फिर ठंडा है, इसको हम लोग कैसे नापेंगे? मैं पहले ही बोली उसके टेम्परेचर से। अब ये टेम्परेचर क्या है? टेम्परेचर है the degree of hotness और coldness of a body on some chosen scale. Chosen scale मतलब हम लोग एक पर्टिकुलर थर्मोमीटर में देखना, अगर सबके घर में थर्मोमीटर हम लोग देख सकते हैं कि उसमें स्केलिंग किया हुआ है, इतना से इतना दूर का टेम्परेचर वो नाप सकता है, ठीक है। अब उस टेम्पर उस स्केल के ऊपर निर्धारित करके हम लोग देखते हैं कि एक बॉडी कितना ज़्यादा गर्म है और एक बॉडी कितना ज़्यादा ठंडा है, ठीक है। इसी स्केल के ऊपर निर्धारित होके हम लोग कोई भी बॉडी का टेम्परेचर जो है नाप सकते हैं। टेम्परेचर हम लोग कौन से यूनिट से नापते हैं? केल्विन से नापते हैं, डिग्री सेल्सियस से नापते हैं और डिग्री फ़ारेनहाइट से नापते हैं। तो अब हम लोग जो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे उसका मैं एक ओवरव्यू दे देती हूँ। नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे हम लोग थर्मोमीटर। थर्मोमीटर क्या है? थर्मोमीटर एक्चुअली एक टेम्परेचर नापने का यंत्र है। टेम्परेचर कितना ज़्यादा है या फिर कितना कम है ये हम लोग नापते हैं by the help of a thermometer, ठीक है। थर्मो का मतलब क्या है? हीट। तो हीट मापने का यंत्र जो है, कितना हीट बॉडी में है वो नापने का यंत्र एक्चुअली थर्मोमीटर है, ठीक है। थर्मोमीटर में दो पॉइंट्स रहते हैं, दो फिक्स्ड पॉइंट्स रहते हैं, एक अपर फिक्स्ड पॉइंट और दूसरा lower fixed point. Upper fixed point मतलब कितना दूर तक तुम टेम्परेचर को नाप सकते हो और लोअर फिक्स्ड पॉइंट कितना नीचे वो तुम्हारा टेम्परेचर जा सकता है। मतलब सपोज एक थर्मोमीटर फॉर एग्जांपल, जैसे हम लोग का जो घर में जो थर्मोमीटर हम लोग यूज़ करते हैं उसका रीडिंग सपोज स्टार्ट स्टार्ट हो रहा है, सपोज 93 डिग्री से 93 डिग्री से लेके सपोज़ या घर का ही छोड़ो, नॉर्मल एक थर्मोमीटर, हम लोग एक इमेजिनरी थर्मोमीटर ले रहे हैं जिसका रीडिंग स्टार्ट होता है सपोज़ माइनस फाइव डिग्री से और हंड्रेड एंड टेन डिग्री सेल्सियस तक रहता है। अब हम लोग एक उबलता हुआ पानी को लेंगे। अब उसमें अगर वो थर्मोमीटर को हम लोग डुबाएंगे तो देखेंगे कि टेम्परेचर जो है सौ डिग्री से ज़्यादा आ रहा है। ठीक है, इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा गर्म है, उसको हम लोग छू भी नहीं पाएंगे। और अगर फ्रिज से निकाला हुआ बर्फ़ को लेंगे तो देखेंगे कि उसका टेम्परेचर जो है ज़ीरो डिग्री है या फिर ज़ीरो डिग्री से ज़ीरो डिग्री से कम ही होगा बर्फ़ जब फॉर्म हो जाता है। तो इसका मतलब ये बहुत ठंडा है। तो ये जो अपर फिक्स पॉइंट मतलब सब ज़्यादा टेम्परेचर की, कितना ज़्यादा टेम्परेचर तुम मेजर कर सकते हो थर्मोमीटर से, और लोअर फिक्स पॉइंट कितना नीचे का टेम्परेचर मतलब कितना ज़्यादा ठंडा तुम चीज़ को मेजर कर सकते हो। यही है ये अपर फिक्स पॉइंट और लोअर फिक्स पॉइंट का मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। ठीक है, तो सेल्सियस स्केल जो है वो जो निकाले थे, मतलब जो इन्वेंट किए थे, उनका नाम था एंडर्स सेल्सियस। ठीक है, और फ़ारेनहाइट स्केल जो निकाले थे उनका नाम था डैनियल गैब्रियल फ़ारेनहाइट। तो अगले दिन में हम लोग, अगले चैप्टर में हम लोग पूरा थर्मोमीटर का जो बेसिक्स है या थर्मोमीटर का जो पूरा upper upper fix point, lower fix point जो है वो डिस्कस करेंगे, कुछ सम्स करेंगे उससे रिलेटेड, और टाइप्स ऑफ थर्मोमीटर्स जो है वो भी देखेंगे। तो जो भी तुम लोगों का डाउट्स है, चैप्टर अच्छे तरीके से पढ़ो जितना दूर मैं पढ़ाई, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में उसको पोस्ट करो ताकि मुझे पता चले कि तुम लोग पढ़ रहे हो और समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो। ठीक है, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।